Amyl nitrosum amyl nitrosum homeopathic medicine है जिसको आज हम लोग एलेंस की नोट materia medica से देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अमाइल नाइट्रोजम का इंट्रोडक्शंस। तो बेसिकली देखा जाए तो ये क्या है, एक मिनरल किंगडम की रेमेडी है और इसका केमिकल फार्मूला है C ten H eleven O two N O three, okay. और इसका कॉमन नेम है नाइट्रेटम अमाइल, ठीक है। बेसिकली इसको जो है डॉक्टर टी एफ एलन ने इसको प्रूव किया था। और अगर homeopathy में देखें तो इसको हम लोग किससे प्रिपेयर करते हैं, क्लास सिक्स ए से इसको हम लोग क्या करते हैं, प्रिपेयर करते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं इसके कॉन्स्टिट्यूशंस के बारे में। कॉन्स्टिट्यूशन से पहले हम लोग देख लेते हैं ये एक ऐसी रेमेडी है जो कि हार्ट कंप्लेंट में फ्रिक्वेंटली यूज़ करते हैं हम लोग और फीवर के केसेस में भी कभी-कभी हम लोग इसको यूज़ कर लेते हैं। इसके बाद कार्डियोवास्कुलर इसके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर इसके फिजिकल और कॉन्स्टिट्यूशन मैच करते हैं तो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में इसको प्रिस्क्राइब कर सकते हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। For the nervous sensitive plethoric women during और आफ्टर द मेनोपॉज. एक ऐसी वीमेन है जो कि नर्वस है, ठीक है, मेंटली बहुत ज़्यादा नर्वस है, सेंसिटिव है, बहुत सारी चीज़ों के लिए सेंसिटिव होती है, इजीली जो चीज़ें अफेक्ट करती थी पर्सन को, प्लेथोरिक वीमेन है, ठीक है। प्लेथोरिक मतलब रेडनेस, रेडनेस दिखेगी वीमेन में ड्यूरिंग और आफ्टर मीनोपॉज, मीनोपॉज के टाइम में भी, और आफ्टर मीनोपॉज मतलब जब मेंसेस सीज होते हैं फीमेल के, ड्यूरिंग और आफ्टर मीनोपॉज की भी बहुत अच्छी रेमेडी है अमाइल नाइट्रोजन। अब देखते हैं फिजिकल जनरल्स के बारे में जो कि बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसका फर्स्ट जो सिम्टम है बहुत इंपॉर्टेंट है, often palliative in incurable cases, ठीक है। अगर कोई केस है जिसको हम क्योर नहीं कर सकते उसमें ये मेडिसिन पेलिएट करेगी, मतलब पेशेंट्स के सिम्टम्स को आगे बढ़ने नहीं देगी और उसको सिम्टम्स को क्या करेगी, डिक्रीज़ करेगी। और वेरी इंपॉर्टेंट है एज अ रिगार्ड यूथेंसिया, ठीक है। यूथेंसिया का यहाँ मतलब है समथिंग लाइक इच्छा मृत्यु, मतलब लास्ट स्टेज आ गई, पेशेंट क्या है और जीना नहीं चाहता है, तो ऐसे केसेस में भी अगर हम अमाइल नाइट्रोजम देंगे तो वो क्या करेगी, वर्क करेगी। क्रेव फ्रेश एयर, ऐसा पेशेंट है जिसको फ्रेश एयर चाहिए, ओपन क्लॉथ्स चाहिए, ठीक है, एकदम टाइट क्लोथिंग्स नहीं चाहिए। Remove the bed covering, bed पे जो कवरिंग है उसको भी हटा देगा और सारी विंडोज़ है उन सबको ओपन कर देगा। इवन इन कोल्डेस्ट वेदर, अगर बहुत ज़्यादा ठंड है फिर भी पेशेंट को इतनी ज़्यादा एयर चाहिए रहती है कि वो ये सब करेगा। Argentum nitricum, lachesis and sulphur is also remedy. अब कांस्टेंट स्ट्रेचिंग फॉर आवर्स, ठीक है, पेशेंट्स को मसल्स में इतनी ज़्यादा स्ट्रेचिंग खिंचाव रहता है कि वो सेटिस्फाई नहीं हो पाता है, ठीक है, हमेशा हाथ ऐसे खिंच खिंचाव करता रहता है। और would seize would seize the bed and call for help to stretch, ठीक है, इतनी ज़्यादा मतलब उसको स्ट्रेचिंग करने का वो रहता है कि दूसरों को भी वो बुलाता है हेल्प करने को खुद की स्ट्रेचिंग के लिए, ओके। तो ये इंपॉर्टेंट की पॉइंट है। प्रोफाउंड एंड रिपीटेड यॉर्निंग, ठीक है, यॉर्निंग मतलब जमाई बार बार लेना, तो प्रोफाउंड एंड रिपीटेड यॉर्निंग काली काम भी है और अपनी एमाइल नाइट्रोसम में भी है। अमाइल नाइट्रोसम में एक सिम्टम है सी सिकनेस भी देखने को मिलती है। सी में अगर कोई कहा गया और वहाँ से उसके जो सिम्टम्स आ रहे हैं हेडेक, नोजिया, वोमिटिंग, तो उसमें आप लोग हम अमाइल नाइट्रोसम को दे सकते हो। अब बात कर लेते हैं हम लोग हेड सिम्टम के बारे में। हेमिक्रेनिया, हेमी मतलब हाफ, क्रेनिया मीन्स क्रेनियल, तो हाथ हाफ पेन होता है, specially when affected site is a pallid, okay, affected site पे ज़्यादा होता है इसको पेन। फेस की अगर मैं बात करूँगी तो फेस कैसा होता है, flush at the slightest emotion, थोड़े से इमोशन से क्या होता है, फॉल्स प्लेथो प्लेथोरा आ जाता है, पूरा रेड रेड हो जाता है पे। Coca and ferrum is also remedy. Bluishness chronic और एक्यूट, ठीक है, फेस के साथ ब्लूइश भी हो सकता है क्रोनिक और एक्यूट कंडीशंस में, ठीक है। Neck collar seems too tight, ठीक है, कॉलर एकदम बहुत ज़्यादा टाइट लगती है तो वो उसको क्या करता है, loose it, must loose. Lachesis is also remedy जिसको टाइट क्लोजिंग अनब्रिएबल रहती है। कार्डियोवास्कुलर सिम्टम की बात करूँगी तो वेरी इंपॉर्टेंट है। कार्डियोवास्कुलर में rapid dilatation of the arteries, arteries जो है अपनी वो डायलेटेड होती है और एसिलरेटेड मतलब उसमें क्या होता है, रैपिड रश होता है ब्लड का, accelerated but the later weak और रिटार्ड द प्लस, ठीक है। स्टार्टिंग में डायलेटेड रहती है और एसिलेटेड, लेकिन बाद में कैसी हो जाती है, वीक हो जाती है और पल्स भी क्या हो जाती है, रिटार्ड हो जाती है। नेक्स्ट सिम्टम है intense surging of the blood to the face और हेड, ठीक है। बहुत ज़्यादा अपन ने देखा भी प्लेथोरा होता है, इसको रश होता है ब्लड का, ऐसी इंटेंस सर्जिंग हो जाती है ब्लड की का फेस में और हेड में। बेलाडोना एंड ग्लोनाइनम भी रेमेडी जिसमें रश ऑफ ब्लड हेड में होता है। एंजीना पेक्टोरिस क्या होता है, चेस्ट में जो एक्यूट अटैक में जो पेन होता है, chest pain, angina pectoris, tumultuous heart actions, ठीक है। हार्ट एक्शन कैसी हो जाती है, टर्मुल टर्मुलियंस मतलब एकदम भरी भरी हार्ट एक्शन होती है। इंटेंस थ्रोबिंग, बहुत ज़्यादा थ्रोबिंग होती है हार्ट में और कैरोटिड्स भी ऐसी थ्रॉब करती है, ठीक है। ग्लोनाइनम इज़ आल्सो रेमेडी, ठीक है। Puerperal convulsions immediately after delivery, ठीक है। परप्यूरियल कन्वल्जन्स क्या होते हैं, अब डिलीवरी के बाद जब पेशेंट को क्या होता है, कन्वल्जन्स आते हैं, मेंटल सिम्टम्स आते हैं, तो immediately after delivery amyl nitrosum आप लोग प्रिस्क्राइब कर सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग फीवर के बारे में। तो फ्लशिंग, ठीक है, पूरा रेड रेड फेस रहेगा, स्टार्ट फ्रॉम फेस, फेस से स्टार्ट होगा, स्टमक और वेरियस पार्ट ऑफ बॉडी में जाएगा। फ्लशिंग के बाद, रेडनेस के बाद स्वेटिंग होगी पेशेंट्स को, स्वेटिंग हॉट भी हो सकती है या फिर प्रोफ्यूज अब्रप्ट अब्रप्टिव लिमिटेड, मतलब अपनी एक लिमिट से ज़्यादा उसको बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है। Parts below are icy cold, okay, parts जो होंगे नीचे वाले जो पार्ट्स होंगे वो कैसे होंगे, आइसी कोल्ड होंगे और फॉलो बाय ग्रेट प्रोस्ट्रेशन आ जाएगा। उसके बाद पेशेंट को बहुत ज़्यादा वीकनेस आ जाएगी, ठीक है। ये तो क्या था फीवर सिम्टम, फ्लशिंग होगी, स्वेटिंग होगी, देन प्रोस्ट्रेशन हो जाएगा पेशेंट को।
ये तो हो गई मेडिसिन। अब बात करते हैं मॉडलिटीज़ की। तो मॉडलिटीज़ में एग्रावेशन ही है। अगर पेशेंट मेंटल और फिजिकली एक्सर्शन करता है, कॉमनली हम लोग हार्ट के पेशेंट में देखते ही हैं, अगर पेशेंट मेंटली और फिजिकली एक्सर्ट करेगा तो उसकी कंप्लेंट्स क्या होगी, एग्रावेट होगी। नेक्स्ट बात करते हैं रिलेशन में। तो रिले में, रिलेशन में सिमिलर है belladonna, cactus, coca, ferrum, glonoinum और लैकेसिस। हमने देखा कुछ कुछ सिम्टम्स इससे सिमिलर है, जैसे बेला, कैक्टस, कोका, इन सब का प्लेथोरा और हेड सिम्टम्स है। लैकेसिस का लूज, लूज क्लो, टाइट क्लोजिंग उसको पसंद नहीं है। एक प्रोमेटली बाय इनहेलेशंस, जब अपन अमाइल नाइट्रोसम की मेडिसिन को इनहेल कराते तब भी अच्छी एक्ट करती है। और एक ऐसा पेशेंट जो कि एनेस्थीसिया के अंडर्स है, एनेस्थीसिया के कारण उसको सिंकिंग हो रही है, तो हम लोग अमाइल नाइट्रोसम को इनहेल करा सकते हैं। क्रूड ड्रग, ठीक है, अमाइल नाइट्रोसम का क्रूड ड्रग पेलिएटिव यूज़ करता है, तो मस्ट भी रिपीट कर सकते हैं अपन पेशेंट्स को। अगर पेशेंट ठीक हो रहा है, अकस्टोम्ड है, is a curative in a strong और हायर पोटेंसी। अगर हम इसको पोटेंटाइज हायर पोटेंसीज में देंगे तो एज अ क्यूरेटिव एक्ट करेगा। To cure more frequently depending upon the strength of potency, ठीक है, ये डिपेंड करता है इसकी क्यूरेटिव पावर की, तुमने पोटेंसी की स्ट्रेंथ क्या है। Then many who was not put it and curative test imagine, okay. अगर आप इसको इसकी, अ, पॉसिबिलिटी, अ, ऑफ स्ट्रेंथ में दोगे तो आपको कैसे, अ, अच्छे, अ, अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे, क्यूरेटिव टेस्ट इमेजिन, ओके। ये थी मेडिसिन अमाइल नाइट्रोसम जो कि हार्ट के लिए बहुत अच्छी रेमेडी है। So I hope this lecture will be helpful for you students and thank you.